हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 01 October 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। देखिए, सितंबर 11 यानी 11 सितंबर के बाद current affairs की वीडियो नहीं पड़ी है, जिनकी PDF- मैंने वेबसाइट पे अपलोड कर दी है। हालांकि मैं प्रीवियस जो भी current affairs की वीडियो है सितंबर मंथ की पेंडिंग, उनको कंप्लीट करता रहूंगा डेली बेसिस पे, यानी प्रीवियस की 2 से 3 वीडियो मैं डेली अपलोड करता रहूंगा। लेकिन मैंने सोचा और डिले करेंगे तो ये पेंडिंग वर्क बढ़ जाएगा। हालांकि Daily Current Affairs की PDF- सितंबर मंथ की कई सारी अपडेटेड हैं वेबसाइट पे, आप जाके वहां से देख सकते हैं। जो नहीं अपडेटेड हैं आज या कल में अपडेट हो जाएंगी। और जो ये वीडियोस पेंडिंग है सितंबर मंथ की current affairs की और पीआईबी की, वो आज से रेगुलर बेसिस पे अपलोड होती रहेंगी ताकि पेंडिंग वर्क भी कंप्लीट हो जाए और हम लोग साथ में करंट इवेंट्स को कंप्लीट करते चलें। आज का पहला क्वेश्चन है इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे, ये किस डेट को मनाया जाता है? इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे ये मनाते हैं 30 सितंबर को। कब? 30 सितंबर को। ये देख लीजिए, हर वर्ष 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाया जाता है। क्यों 30 सितंबर को मनाया जाता है? क्योंकि 30 सितंबर 1953 को इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ट्रांसलेटर्स इसकी स्थापना की गई थी, इसीलिए हर वर्ष 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेटर्स डे मनाया जाता है। थीम क्या है इस बार इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे का? यूनाइटेड इन ट्रांसलेशन। तो 1953 में इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ट्रांसलेटर्स इसकी स्थापना की गई थी, इसीलिए हर वर्ष 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाया जाता है। 1991 से इसकी शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन है राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2021 किसको दिया गया है? राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2021 ये दिया गया है लाइफ, लाइफ नामक संस्था को। ये देख लीजिए, 2021 का राइट लाइवलीहुड अवार्ड ये दिल्ली स्थित एक इन्वायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन लाइफ को दिया गया है। लाइफ का फुल फॉर्म है legal initiative for forest and environment. तो लाइफ, लाइफ क्या है? दिल्ली स्थित एक इन्वायरमेंटल संस्था है जिसको 2021 के लिए राइट लाइवलीहुड अवार्ड दिया गया है। ये जो राइट लाइवलीहुड अवार्ड है ये स्वीडन का अल्टरनेटिव नोबेल प्राइज माना जाता है, तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। राइट लाइवलीहुड अवार्ड स्वीडन का अल्टरनेटिव नोबेल प्राइज, 1 मिलियन स्वीडिश क्रोना इसमें दिया जाता है। तो life Delhi based environmental institute है जिसको ये अवार्ड मिला है 2021 का राइट लाइवलीहुड अवार्ड। लाइफ की बात करें 2005 में स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है पीएम पोषण स्कीम, इसको कितने वर्षों के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है? तो पीएम पोषण स्कीम 5 वर्षों के लिए एक्सटेंड कर दी गई है। देख लेते हैं, कैबिनेट द्वारा अप्रूवल मिल गया है कि पीएम पोषण स्कीम जो कि 2018 में बढ़ाई गई थी, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड नेशनल स्कीम है, इसको अगले 5 वर्ष के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। यानी पीएम पोषण स्कीम 2021-22 से लेकर 2025-26 तक रन की जाएगी।
पीएम पोषण स्कीम के तहत अभी तक कितना फाइनेंशियल आउटले अप्रूव किया जा चुका है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा? 54,062 करोड़, चौवन हजार बासठ करोड़ रुपए अप्रूव किया जा चुका है। हालांकि जो टोटल बजट है पीएम पोषण स्कीम का वो 1,30,795 करोड़ रुपए है। पीएम पोषण स्कीम ये मिड डे मील स्कीम का रीवैम्प्ड वर्जन है। मिड डे मील स्कीम 1995 में लॉन्च हुई थी। तो पीएम पोषण का फुल फॉर्म देख लीजिए, पीएम पोषण शक्ति निर्माण, ये है पीएम पोषण का फुल फॉर्म। 24 लाख बच्चे इसमें कवर किए जाते हैं। आप चाहें तो यहाँ से भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नजला बोदेन रोमधने, नजला बोदेन रोमधने ये किस कंट्री की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है? तो नजला बोदेन रोमधने टूनिशिया की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। टूनिशिया ये एक अरब कंट्री है, आप देख पा रहे होंगे, अल्जीरिया और लीबिया के बीच में। जब अरब स्प्रिंग आया था 2014 के आसपास, तो उसमें एकमात्र कंट्री थी जिसमें डेमोक्रेसी आई थी, वो थी टूनिशिया। टूनिशिया की नई और फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर कौन बन गई हैं? नजला बोदेन रोमधने। ये हैं नजला बोदेन रोमधने, टूनिशिया की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बन गई हैं। टूनिशिया मैप में आप देख लिया, रोमधने का नाम याद रखिएगा। टूनिशिया की कैपिटल है ट्यूनिश, करेंसी क्या है? टूनिशियन डॉलर। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? Kais Saied. Kais Saied. Prime minister कौन है फर्स्ट फीमेल? नजला बोदेन रोमधने। अगला क्वेश्चन है होशोंग एट, होशोंग एट ये हाइपरसोनिक मिसाइल है, किस कंट्री ने टेस्ट की है? तो भाई नॉर्थ कोरिया बहुत आगे बढ़ रहा है। नॉर्थ कोरिया ने होशोंग एट मोबाइल को सक्सेसफुली टेस्ट किया है। नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन हाल ही में एक नई हाइपरसोनिक मिसाइल होशोंग एट को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है। ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल है और ये एक क्रूज मिसाइल है, याद रखिएगा। क्रूज मिसाइल कौन सी होती है? जो सतह के पास चलती है। और बैलिस्टिक मिसाइल कौन सी होती है? जो ऐसे चलती है ऊर्ध्वाधर। देखिए हाइपरसोनिक है, इसका मतलब इसकी स्पीड साउंड की स्पीड से पांच गुने से अधिक है। देखिए सोनिक मतलब speed, speed of sound, subsonic मतलब below the speed of sound, और सुपरसोनिक जिनकी स्पीड एक मैक से ऊपर हो, पांच मैक से नीचे हो, लेकिन हाइपरसोनिक मतलब पांच मैक से ऊपर। नॉर्थ कोरिया देख लीजिए मैप में है नॉर्थ कोरिया, कैपिटल है प्योंगयांग, करेंसी क्या है North Korean won, supreme leader Kim Jong Un. North Korea और साउथ कोरिया के बीच में ये 38 डिग्री पैरेलल है, 38 डिग्री पैरेलल, नाम याद रखिएगा। और डी मिलिटराइज्ड जोन भी इसी के वजह से चर्चा में रहता है। अगला क्वेश्चन है RuPay on the go, RuPay on the go एक कॉन्टैक्टलेस पेमेंट सॉल्यूशन है, इसको एनपीसीआई ने किस बैंक के साथ मिलकर लॉन्च किया है? तो एनपीसीआई ने यस बैंक के साथ मिलकर RuPay on the go payment solution launch किया है। ये देख लीजिए, यस बैंक और एनपीसीआई ने साथ में मिलकर RuPay on the go contactless payment solution launch किया है। RuPay on the go contactless payment solution ये क्या करेगा? टैप एंड पे सिस्टम पर काम करता है। किसी भी पीओएस टर्मिनल पर जाएंगे, रुपे कॉन्टैक्टलेस पेमेंट इनेबल्ड वाला होना चाहिए, उस पर पांच हजार रुपए तक का ट्रांजेक्शन आप बिना कॉन्टैक्ट के कर सकते हैं। तो RuPay on the go NPCI और यस बैंक का इनिशिएटिव है। NPCI National Payment Corporation of India 2008 में स्थापना हुई। मुंबई में एनपीसीआई का हेडक्वार्टर है। एमडी एंड सीईओ है दिलीप आसबे। अगला क्वेश्चन है, निधि 2.0 स्कीम या निधि 2.0 स्कीम किसने लॉन्च की है? Om Birla. Tourism day, world tourism day मेरे ख्याल से 27 सितंबर को होता है। नाबार्ड फेज वन में पूछा था। वर्ल्ड टूरिज्म डे हाल ही में इसी दिन वर्ल्ड टूरिज्म डे वाले दिन ओम बिरला जी ने निधि 2.0 स्कीम लॉन्च कर दी है। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम है निधि 2.0। निधि का फुल फॉर्म है national integrated database of hospitality industry. Nidhi का फुल फॉर्म याद रखिएगा। ये जो निधि 2.0 है ये एक डाटाबेस है जिसमें एकोमोडेशन यूनिट के साथ साथ ट्रैवल एजेंट्स, टूर ऑपरेटर्स और अन्य सुविधाओं की जानकारी होगी। तो निधि 2.0 एक डाटाबेस है, याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का लॉन्च किया गया है ओम बिरला जी द्वारा, जो कि लोकसभा स्पीकर हैं। इसी दौरान जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है इसने यूएनईपी, उसके अलावा responsible tourism society of India के साथ एक एमओयू साइन किया है टूरिज्म सेक्टर में सस्टेनेबिलिटी को प्रमोट करने के लिए। तो एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने टूरिज्म सेक्टर में सस्टेनेबिलिटी को प्रमोट करने के लिए किस संस्था के साथ एमओयू साइन किया है, तो UNEP, United Nation Environment Programme. 5 जून 1972 को स्थापना हुई थी। नैरोबी में, केन्या की कैपिटल नैरोबी में यूएनईपी का हेडक्वार्टर है। हेड है इंजर एंडरसन। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड मैरीटाइम डे ये किस डेट को मनाया गया? तो वर्ल्ड मैरीटाइम डे 2021 ये मनाया गया है 30 सितंबर को। कब? 30 सितंबर को। World maritime 2021, world maritime day 2021 30 सितंबर को मनाया गया। थीम क्या है इस बार? Seafarers at the core of shipping future. Theme क्या है? Seafarers at the core of shipping future. World maritime day, देखिए इसी दिन 1958 को, यानी 30 सितंबर 1958 को इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन कन्वेंशन यानी आईएमओ कन्वेंशन अडॉप्ट किया गया था। इसीलिए हर वर्ष 30 सितंबर को वर्ल्ड मैरीटाइम डे मनाया जाता है। पहली बार 1978 में मनाया गया था। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, 1948 में स्थापना हुई थी। लंदन में आईएमओ का हेडक्वार्टर है। सेक्रेटरी जनरल है किटेक लेम। थीम याद रखिएगा, seafarers at the core of shipping future. अगला क्वेश्चन है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड 1775 में स्थापना हुई थी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में है।
डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा है कि वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को डिसॉल्व कर देगा। 1 अक्टूबर को डिसॉल्व हो जाएगा और नई डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बन नहीं है 7, यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की जितनी भी एसेट्स हैं वो इन 7 डिफेंस पीएसयूज को ट्रांसफर कर दी जाएंगी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ब्रिटिशर्स द्वारा एक्सेप्ट की गई थी, स्थापना की गई थी 1775 में। तो आइडिया लगा सकते हैं आप 1775 में ब्रिटिशर्स कहाँ आए थे? कोलकाता में आए थे ना, वही वाला जो युद्ध हुआ था सिराजुद्दौला वाला, उसके बाद कब्जा हो गया था इंडिया पे। तो 1775 में कोलकाता में आए थे, तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की स्थापना भी कोलकाता में ही की थी। वर्तमान में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की 41 फैक्ट्रीज हैं, इनको 7 पीएसयूज में मर्ज कर दिया जाएगा। लगभग 70,000 एम्प्लॉयज हैं, इनको भी ट्रांसफर कर दिया जाएगा इन 7 पीएसयूज में। नानसेन रिफ्यूजी अवार्ड इसको जीता गया है Zeal Albena association for humanitarian development. ये जिल अल्बेना एसोसिएशन कहाँ से बिलोंग करता है? यमन। यमन का मानवाधिकार संगठन है जील अल्बेना एसोसिएशन। इसको 2021 के यूएनएचसीआर नानसेन रेफ्यूजी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो 2021 का यूएनएचसीआर नानसेन रेफ्यूजी अवार्ड किसको मिला है? यमन के जील अल्बेना एसोसिएशन। क्यों मिला है? देखिए, यमन में राहत कार्यों में काफी ज्यादा हेल्प की है जिल अल्बेना एसोसिएशन ने। इसकी स्थापना हुई थी 2017 में, आमीन जुबरैन ने इसकी स्थापना की थी। UNHCR Nansen refugee award individual group या फिर ऑर्गेनाइजेशंस को सम्मानित करता है रेफ्यूजीज के प्रोटेक्शन के लिए। UNHCR United Nation High Commissioner for Refugees, 14 दिसंबर 1950 को स्थापना हुई। जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। हेड है फिलिप ग्रैंडी, फिलिपो ग्रैंडी। अगला क्वेश्चन है NBA national basketball federation association, इसके नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रणवीर सिंह। कौन बने हैं? रणवीर सिंह। ये हैं रणवीर सिंह, ये नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं 2021-22 के लिए। नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन देखिए seventy fifth independent anniversary celebrate कर रहा है। इस दौरान रणवीर सिंह को एक वर्ष के लिए नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन का क्या बनाया गया? Brand ambassador. National basketball association की बात करें 1946 में स्थापना हुई। न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर कमिश्नर है Adam Silver. National basketball association New York में हेडक्वार्टर, इसका मतलब ये जो है यूएसए का है, इंडिया का नहीं है, सॉरी, यूएसए का ये नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन है। अगला क्वेश्चन है माई लाइफ इन फुल, ये बुक के राइटर कौन है? तो इंदिरा नूई, एक बार और पढ़ चुके हैं उस बुक को। इंदिरा नूई की एक बुक है माई लाइफ इन फुल, बस इतना ही याद रखें, माई लाइफ इन फुल। इस बुक का नाम है और ये इसकी राइटर हैं इंदिरा नूई। ये जो बुक है ऑर्गेनाइजेशनल सपोर्ट्स के विषय में है कि वुमेन्स का ऑर्गेनाइजेशनल सपोर्ट क्या होता है। बाकी इंदिरा नूई का नाम आप याद रखिएगा, माई लाइफ इन फुल, और ये हैचेट इंडिया द्वारा पब्लिश की जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंडिया में पहली बार जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए एल्डर लाइन नाम की पैन इंडिया हेल्पलाइन लॉन्च की गई है किस मिनिस्ट्री द्वारा? तो एल्डर लाइन ये एल्डरली पीपल्स के लिए हेल्पलाइन है पैन इंडिया लेवल पर, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने लॉन्च की है। आज ही मैंने कुरुक्षेत्र में मेरे ख्याल से पढ़ाया था। Ministry of social justice and empowerment इनके द्वारा एल्डर लाइन नाम की एक पैन इंडिया हेल्पलाइन लॉन्च की गई है सीनियर सिटीजन्स के लिए। तो एल्डर लाइन हेल्पलाइन का नाम याद रखिएगा और टोल फ्री नंबर भी मात्र फाइव डिजिट का है, याद रखिएगा। चौदह पाँच सौ सड़सठ, क्या फोर्टीन फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन, चौदह पाँच सौ सड़सठ नाम की एल्डर लाइन हेल्पलाइन है। इसको टेक्निकल सपोर्ट कौन देगा? टाटा ट्रस्ट और NSE foundation. Ministry of social justice and empowerment की ये लाइन है। आरबीआई ने किस बैंक को पीसीए फ्रेमवर्क से बाहर कर दिया है? तो ये कितनी सारी बैंक आप रटेंगे नहीं रटेंगे, लेकिन बस चर्चा में था, पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया को, वो इंडियन ओवरसीज बैंक को, इंडियन ओवरसीज बैंक को आरबीआई ने पीसीए फ्रेमवर्क से बाहर कर दिया है। देखिए इंडियन ओवरसीज बैंक अक्टूबर 2015 में पीसीए फ्रेमवर्क में शामिल हो गई थी। क्यों? पहली बात तो नेट परफॉर्मिंग जो एसेट्स हैं इसकी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कह सकते हैं, और जो रिटर्न ऑफ एसेट्स था वो डिक्रीज हुआ था। नेट एनपीए जो इंडियन ओवरसीज बैंक का था वो 2015 में साढ़े पाँच परसेंट से ऊपर चला गया था, लेकिन अब वो साढ़े तीन परसेंट हो गया है, इसलिए इसको बाहर कर दिया गया है। पीसीए फ्रेमवर्क बैंक की कंडीशन को बेहतर करने के लिए लगाया जाता है जब बैंक की कंडीशन खराब हो जाती है। इंडियन ओवरसीज बैंक उन्नीस सौ उनतालीस को स्थापना की गई थी। सीआरपीएफ की भी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में ही हुई थी। इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर है चेन्नई में। पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता इसके सीईओ हैं। अगला क्वेश्चन है, इंडिया एक्सपोर्ट 2021 पोर्टल किसने लॉन्च किया है? इंडिया एक्सपोर्ट्स 2021 पोर्टल लॉन्च किया है नए एमएसएमई मिनिस्टर नारायण राणे जी। तो नए एमएसएमई मिनिस्टर हैं नारायण राणे जी। अभी तक कौन थे? नितिन गडकरी। नारायण राणे जी ने हाल ही में नई दिल्ली में जो इंडिया एसएमई फोरम ऑर्गेनाइज हुआ उसी दौरान इंडिया एक्सपोर्ट 2021 पोर्टल लॉन्च किया, साथ ही साथ इंडिया एक्सपोर्ट इनिशिएटिव भी लॉन्च किया। तो India exports 2021 portal, India export 2021 initiative, ये इंडिया एसएमई फोरम नई दिल्ली में नारायण राणे जी ने क्या किया? लॉन्च किया। देखिए एमएसएमई सेक्टर की बात की जाए तो जितना भी एक्सपोर्ट होता है इंडिया का उसमें 40% एमएसएमई से आता है। मैन्युफैक्चरिंग जीडीपी की बात करें तो 6.11% एमएसएमई से आता है। सर्विस सेक्टर में लगभग 25% के आसपास एमएससी, एमएसएमई से आता है। तो इंडिया एक्सपोर्ट पोर्टल किसने लॉन्च किया है? नारायण राणे जी ने, जो कि वो नए एमएसएमई मिनिस्टर हैं। एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं इंडिया एसएमई फोरम कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, AU small finance bank द्वारा नाबार्ड के साथ पार्टनरशिप की गई है किस राज्य में ऑन गोइंग यानी जो पहले से चल रहे हैं रूरल डेवलपमेंट काम उनको बूस्ट करने के लिए। तो ऑन गोइंग रूरल डेवलपमेंट को बूस्ट करने के लिए एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने नाबार्ड के साथ पार्टनरशिप की है राजस्थान में। राजस्थान में जो ऑन गोइंग रूरल डेवलपमेंट काम चल रहे हैं उसके लिए नाबार्ड और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने पार्टनरशिप की है। ये एमओयू साइन किया गया है जिससे फार्मर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को फायदा मिलेगा, साथ ही साथ एफपीओ इसमें शामिल हैं, तो कई सारे लोग शामिल हैं। नाबार्ड क्या करेगा? क्रेडिट सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट सपोर्ट प्रोवाइड करेगा एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के माध्यम से। अब नाबार्ड डायरेक्टली तो लोन देगा नहीं पर्सनली जाके। नाबार्ड की बात करें, National Bank for Agriculture and Rural Development 1982 को स्थापना हुई थी 12 जुलाई को। मुंबई में हेडक्वार्टर है। वो चेयरमैन कौन है? गोविंदा राजलू चिंतला, गोविंदा राजलू चिंतला। लास्ट क्वेश्चन है, 2021 का राइडर कप किसने जीता है? तो यूएसए ने 2021 का राइडर कप जीता है। यूएसए ने 2021 का राइडर कप जीत लिया है, बस इतना ही याद रखिएगा। तो राइडर कप 2021 का यूएसए ने जीता है और हराया किसको है? तो मोरिकावा। कौन सी है? बाकी कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देख लीजिए 2021 का राइडर कप यूएसए ने जीता है। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। I hope कि आप इजीली इनका जवाब दे पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।